पवित्र पुन्या और निकी तामबोली के बीच हुई जमकर फाइट, बात्रूम ड्यूटेस पढ़ गई भारी मिगबॉस 14 में शुरुवाच से ये एक कंटेस्ट ऐसी रही है जिसने घर के अंदर मुद्दे बनाने बड़े ही अच्छे से आते है मों कोई और नहीं है निकी तामबोली और निकी से तो पवित्रा का है अलग प्यार इन दोनों की आपसी मदभेथ कुछ एपिसोड से ही दिखाई जा रही है आज के एपिसोड में देखने मिलने माला है पवित्र और निकी के बीच घमासान यूद चाहा किसी और की बार्तरूम डिउटी बनेगी इन दोनों के बीच जगड़े की वज़ा जहां कल राहूल अपनी बार्तरूम डिउटी अच्छे से नहीं कर रहे है महीं पवित्रा ने दे दी थी निकी को मैसेज कि वो जाकर कह दे राहुल से कि वो पहले बातरूम साफ कर दे लेकिन हो गया निकी और राहुल के बीच misunderstanding जिसके बाद कल ही देखने मिला था पवित्रा और राहुल का जगड़ा जहां निकी कह देती है कि पवित्रा अपने मुद्दे खुद सुल जाए वही आज वो जगड़ा बढ़ते आएगा नजर जहां निकी अभिनव से कहती नजराएंगी कि पवित्रा ये सब सिर्फ content के लिए कर रहे है क्योंकि उन्हें content नहीं मिल रहा महीं निकी की इस बात पर हो जाएगी पवित्रा घुस्ते जिलाद महीं पवित्रा ये भी कहती नजराएंगी कि वो ये सब content के लिए कर रहे है इतना ही नहीं पवित्रा ये भी कहेंगी कि वो उन में से नहीं है जो किसी लड़के के उंगली लगाने के बाद पूछे कि हाथ क्यों लगा है वो सीधार रख कर देगी निकी और पवित्रा के बीच घर के अंदर बात्रूम को लेकर बढ़ती नजराएंगी tension इनके तीखे बार में कर देंगे abusive language का बेस्तिमार अब इनके बीच सब कुछ ठीक होगा या नहीं ये तो आने वाल एपिसोड में देखना होगा आपका क्या है कहना पवित्रा और निकी के इस बात्रूम फाइट को लेकर हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं टेलेविजिन के लिए डिस न्यूज और गॉसिप के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें झाल